हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों, आज हम शुरू करते हैं RAJ COMICS में THRILL HORROR SUSPENSE series की अगली कॉमिक्स काली मौत। रात के भयानक सन्नाटे को तोड़ती हुई वह घोड़ा गाड़ी पवन वेग से दौड़ी चली जा रही थी। उस घोड़ा गाड़ी के मालिक को शायद अपनी मंजिल तक पहुँचने की बहुत जल्दी थी। उसका चाबुक वाला हाथ बार बार घोड़े की पीठ पर पड़ रहा था। सराट सराट, टपट टपट टपट। कुछ देर पूर्व ही वर्षा अपना पूरा ज़ोर दिखा चुकी थी, किंतु बिजली अभी भी रह रहकर कड़क उठती थी। कड़क कड़ा और प्रत्येक बिजली की चमक पर घोड़ा गाड़ी चालक का चाबुक घोड़े की पीठ पर और भी अधिक तेज़ी के साथ पड़ने लगता। सराट सराट। जंगल की सीमा समाप्त हो चुकी थी और अब खतरनाक पहाड़ी इलाका आरंभ हो गया था, लेकिन इसके बावजूद घोड़ा गाड़ी की गति में कोई अंतर नहीं पड़ा था। उसी क्षण कहीं ज़बरदस्त बिजली गिरने की गड़गड़ाहट से वह संपूर्ण पहाड़ी पहाड़ी इलाका थर्रा उठा। घोड़ा एकाएक चालक के नियंत्रण से बाहर हो गया। ठीक उसी पल सड़क के बीचों बीच खड़े एक सफ़ेद साए पर निगाह पड़ते ही चालक के कंठ से एक भयानक चीख चीख उबल पड़ी। न, नहीं! अनियंत्रित घोड़ा बुरी तरह से मचल उठा। चालक ने उसे नियंत्रित करने की भरपूर चेष्टा की, लेकिन वह असफल रहा। तभी एक तीव्र झटके के कारण उछलकर चीखता हुआ वह गाड़ी से नीचे सड़क पर आ गिरा। नहीं नहीं, उफ, ही। अभी वह संभल भी ना पाया था कि सड़क के बीच रास्ता रोके खड़े वह सफ़ेद साया भयानक भाव चेहरे पर लिए उसकी ओर पड़ा। यह देखकर बुरी तरह से भयभीत घोड़ा गाड़ी चालक चिल्ला उठा क, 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 कौन हो तुम? तुम्हारा गुरु। अभी से तुम मेरे शिष्य हो, अब से तुम मेरे शिष्य हो। मेरी आज्ञा का पालन करना तुम्हारा कर्तव्य होगा। न, नहीं, मुझ पर रहम करो, मुझे छोड़ दो, जाने दो मुझे। उसकी ओर बढ़ता सफ़ेद साया धुएँ में परिवर्तित होने लगा और नहीं, दूर रहो, मत बढ़ो मेरी तरफ़, नहीं, आ, उफ, ये मुझे क्या हो रहा है, आ, मेरा सिर। लेकिन अगले ही पल उसकी आँखें शोलों के समान चमक रही थी। चेहरा भट्टी की तरह सुलग उठा था, जिस पर शैतानियत नाच रही थी। एक पल के लिए युवक को अपना दिमाग सुन्न होता प्रतीत हुआ और अब वह घोड़ा गाड़ी की ओर बढ़ रहा था। काली मौत। अजीत नगर के राजा अजीत पाल कुशल प्रशासक हैं। अपनी प्रजा के प्रत्येक सुख दुख का वह बहुत ख्याल रखते हैं। रानी राज, रानी रूप स्वरूप राजकुमारी कनिका व राजकुमार अजय के साथ उनकी गृहस्थी भी उसी तरह सुचारू ढंग से चल रही थी जैसे अजीत नगर का शासन। लेकिन कुछ दिनों से एकाएक नगर पर न जाने क्या प्रकोप हुआ कि प्रतिदिन सड़कों पर एक लाश मिलने लगी। ओह, आज फिर एक लाश? अरे ये तो हरिया कुमार की लाश है। उफ, लगता है हत्यारे ने इसके शरीर से भी रक्त की एक एक बूंद निचोड़ ली है।
ये देखो, इसकी गर्दन पर भी दो दांतों के वैसे ही निशान है, जैसे दूसरी लाशों पर बने हुए थे। यह काम किसी इंसान का नहीं हो सकता है। ज़रूर ये कोई शैतान है जिसके मुँह इंसानी खून लग चुका है। हत्यारा प्रतिदिन एक आदमी को मारकर अपनी खून की प्यास बुझाता है। ओह, कब तक यह शैतान निर्दोष लोगों को मारकर खून पीता रहेगा? महाराज क्या घोड़े बेचकर सो रहे हैं? उनके सैनिक इस शैतान को क्यों नहीं मारते? भैया, अब तो रात को घर से निकलना भी खतरे से खाली नहीं रहा। हाँ क्या पता कब शैतान अपना शिकार बना डाले। अभी लोग शैतान की चर्चा में व्यस्त थे कि तभी उन्हें एक संन्यासी पास आता दिखाई दिया। अलख निरंजन, जय बम बोले। शायद संन्यासी बाबा हमारी कोई सहायता करें। संन्यासी ने पास आकर लोगों को परेशान देखा तो क्या बात है बच्चा, तुम सब इतने परेशान क्यों दिखाई दे रहे हो? ये लाश कैसी है? संन्यासी बाबा, यही हमारी परेशानी है। एक शैतान प्रतिदिन एक आदमी को मारकर उसका खून पी जाता है। ओ तो इस नगर पर किसी शैतान का प्रकोप है। अलख निरंजन। अब तुम लोग कोई चिंता मत करो, हम इस शैतान को मारकर तुम्हें निर्भय करेंगे। जय हो संन्यासी बाबा। हम आज रात नगर के खुले मैदान में धूनी लगाएँगे। आज की रात उस शैतान की आखिरी रात होगी। कल सुबह उस शैतान की लाश ओले बाबा के इस त्रिशूल पर टंगी होगी, टंगी मिलेगी। और उसी शाम संन्यासी ने मैदान में धूनी लगाई। रात घिरते ही सभी लोग वापस लौट गए। उस रात लोग बहुत इत्मीनान से सोए थे। उन्हें पूरा भरोसा था कि संन्यासी उस शैतान को नष्ट कर देगा। और जब सुबह लोग मैदान में पहुँचे तो ओह, लगता है संन्यासी बाबा ने शैतान को मारकर त्रिशूल पर टांग दिया है। लेकिन संन्यासी बाबा तो कहीं दिखाई नहीं दे रहे। अरे, बाबा उस शैतान को मारकर आराम से सो रहे होंगे। लेकिन जब लोग वहाँ पहुँचे तो उनके मुँह से चीखें उबल पड़ी। और ये क्या? ओह, शैतान ने संन्यासी को भी मार दिया। यह शैतान किसी को नहीं छोड़ेगा, सबको मार देगा। संन्यासी की हत्या के बाद पूरे नगर में एक अजीब सा भय व्याप्त हो गया था। लोग शाम होते ही अपने घरों के दरवाजे खिड़की बंद कर लेते थे, लेकिन एक दिन खेत में काम करता हुआ रामदीन अचानक चौंक पड़ा। अरे, सूरज डूब गया और मुझे काम करने में पता ही नहीं चला। अब अंधेरी रात में घर कैसे लौटूँगा? ओह, मुझे इतनी रात नहीं करनी चाहिए थी। रात को यहाँ खेत पर अकेला भी नहीं रहा जा सकता। मुझे जल्दी से जल्दी घर लौटकर चलना चाहिए। यहाँ शैतान आ गया तो कौन बचाएगा? और रामदीन बैलों को हल से अलग करके घर की ओर चल दिया। एक रास्ता जंगल से गुजरता है और दूसरा नगर की ओर से। मुझे नगर वाले रास्ते से ही घर लौटना चाहिए। जल्दी से नगर में पहुँच जाऊँगा तो कोई खतरा भी नहीं रहेगा। और ये सोचकर रामदीन नगर वाले रास्ते पर चल पड़ा। अभी वह नगर की आबादी के पास पहुँचने ही वाला था कि साय साय! अरे बाप रे, बचाओ बचाओ, शैतान आ गया! साय साय! ओह, मुझे पेड़ की शाखा ने डरा दिया और फिर जल्दी ही वह नगर के घरों के पास पहुँच गया। बस, अब भयभीत होने की कोई ज़रूरत नहीं। अब तो मैं घरों के बीच से गुजर रहा हूँ और फिर महामंत्री जी भी की हवेली भी कुछ ही दूर पर है। वहाँ पर तो सैनिक भी पहरा दे रहे होंगे। महामंत्री की हवेली के आगे से गुजरता हुआ रामदीन एक गली के पास पहुँचा।
अभी उसने कुछ कदम ही आगे बढ़ाए थे कि कोई साया दबे पाव उसके पीछे पहुँचा और अभी रामदीन पलटकर उसे देख पाता कि साय ने अपने दांत उसकी गर्दन पर गड़ा दिए। आ! अगले दिन रामदीन की लाश नगर के बाहर एक बरगद के पेड़ से लटक रही थी और लोग उसे आश्चर्य से देख रहे थे। ओह, शैतान ने रामदीन को अपना परिवार, अपना शिकार बना दिया है। हे भगवान, ये शैतान कब तक लोगों का खून पीता रहेगा? नहीं, अब यह अत्याचार सहन नहीं होता। हमें कुछ करना चाहिए। लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं? हम शैतान से लड़ तो सकते हैं। शैतान बहुत शक्तिशाली है, वह हम सबको मारकर खा जाएगा। वह देखो महामंत्री जी का रथ, शायद वह इधर ही आ रहे हैं। आने दो महामंत्री जी को, आज फैसला होकर रहेगा। महामंत्री जी का रथ पास पास, पास पहुँचने तक लोगों का रोष काफ़ी बढ़ चुका था। महाराज अजीत पाल, हाय हाय, महामंत्री मुर्दाबाद। शांत भाइयों शांत, हमें इस घटना का बहुत दुख है। हम हाथ पर हाथ रखे नहीं बैठे हैं, शैतान को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। क्या हम सबके मरने के बाद आप उसे पकड़ेंगे? महामंत्री रथ से उतरकर लोगों के पास आए। यदि महाराज कुछ नहीं कर सकते तो उन्हें गद्दी छोड़ देनी चाहिए। हाँ हाँ, अब हम अधिक बर्दाश्त नहीं करेंगे। आखिर अभी तक वह हत्यारा क्यों नहीं पकड़ा गया? वह हत्यारा बहुत चालाक है। वह सुनसान जगह पर अकेले आदमी पर हमला करके उसे मार देता है, इसलिए हम अभी तक उसे नहीं पकड़ सके, लेकिन वह जल्दी ही पकड़ा जाएगा। उस हत्यारे को पकड़ना आपके बस की बात नहीं लगती महामंत्री जी। अब हमें ही कुछ करना पड़ेगा। हाँ हाँ, अब हम सब मिलकर उस शैतान को पकड़ेंगे। आप लोग उस शैतान को पकड़ सकते हैं, लेकिन उस शैतान को दंड केवल महाराज ही देंगे। कोई आदमी कानून को अपने हाथ में ना ले, उसे पकड़कर हमें सौंप दे। लोगों को समझा बुझाकर महामंत्री जी लौट गए। और फिर उस रात हर गली हर सड़क पर हट्टे कट्टे युवकों का पहरा लगा। सावधानी से पहरा देते रहो, संदिग्ध व्यक्ति को देखते ही पकड़ लो, अब हत्यारा बच नहीं सकेगा। आधी रात को गली के नुक्कड़ पर पहरा देते हुए भीमा और बहादुर अचानक एक साय को देखकर चौंक पड़े। अरे भीमा, वह देखो, उसके हाथ में लाठी भी नहीं है, ज़रूर वही हत्यारा है। खामोश, बिल्कुल आवाज़ ना हो, हमारे शोर मचाने पर भाग सकता है, हम उसे चुपचाप घेर लेते हैं, आज वह बचना नहीं चाहिए। वह रहा, उधर शंभू इत्यादि का पहरा देखकर वह वापस आ रहा है। बहादुर इधर आते ही उस पर टूट पड़ना। फिर जैसे ही वह साया भीमा और बहादुर के सामने पहुँचा, दोनों बुरी तरह शोर मचाते हुए उस पर टूट पड़े। हत्यारा, हत्यारा, ओह, हत्यारा पकड़ा गया, हत्यारा पकड़ा गया, हत्यारा, हत्यारा पकड़ा गया। जल्दी करो, कहीं भाग ना निकले, गली को चारों ओर से घेर लो, वह बचना नहीं चाहिए। हत्यारे का नाम सुनकर प्रत्येक घर में सनसनी फैल गई। पहरे पर तैनात युवक शोर की दिशा की ओर भाग पड़े। आनन फानन में ही उस साय को धर दबोचा गया। मार डालो इसे, ये जीवित रहने के काबिल नहीं। हाँ हाँ, मार डालो इसे, खत्म कर दो इसे, बोटी बोटी काट डालो उस दरिंदे की। ठहरो, पहले हमें यह देखना चाहिए कि यह है कौन। आह!
जैसे ही उस बुज़ुर्ग ने आगे बढ़कर उसका नकाब चेहरे से अलग किया कि सभी उसकी सूरत देखकर बुरी तरह से उछल पड़े। महामंत्री जी का बेटा? अरे ये यहाँ क्या कर रहा है? महामंत्री जी के बेटा तिलकराज और हत्यारा असंभव। हत्यारों को पहचानने में हमसे बहुत बड़ी भूल हुई है। भला एक मासूम से दिखने वाला बालक भी हत्यारा हो सकता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि इतनी रात गई ये यहाँ क्या कर रहा था? तिलक बेटे, तुम इतनी रात गए यहाँ क्या कर रहे थे? यह सुन तिलक रो पड़ा। अरे ये तो रोने लगा। शायद इतनी भीड़ देखकर घबरा गया है। घबराओ नहीं बेटे, और हमें बताओ कि तुम इतनी रात बीतने पर अपने बिस्तर में मीठी नींद सोने की जगह यहाँ गली में क्या कर रहे थे? हत्यारे की तलाश। हत्यारे की तलाश? हम भी आप सब लोगों की तरह हत्यारे की तलाश कर रहे थे। लेकिन तुम हत्यारे की तलाश क्यों कर रहे थे? क्योंकि पिताजी को महाराज ने आज सख्त चेतावनी दी है कि अगर दो ही दिन में उस खूनी हत्यारे को पकड़कर उन्होंने महाराज के सुपुर्द नहीं किया तो उनसे उनका पद छीन लिया जाएगा। पिताश्री इस बात से बेहद परेशान थे। हमसे उनकी परेशानी नहीं देखी गई और हम यह खंजर लेकर उस धूर्त हत्यारे की तलाश में पिताजी की निगाहें बचाकर आधी रात के वक्त बाहर निकल आए, जिसके कारण आज पिताजी को, पिताजी की बरसों की प्रतिष्ठा धूल दूसरित होने जा रही है। ओ, ये बात है। मैं तो समझ रहा था कि आज हत्यारा पकड़ा गया। उसकी बातें सुनते ही भीड़ को सांप सूंघ गया। मासूम तिलक की मासूमियत देख व सुनकर सारी, देख व सुनकर सारी भीड़ सकते में आ गई। किसी की समझ में तुरंत ही ना आया कि अब आगे क्या किया जाए। और ठीक इसी पल सन्नाटा एक तेज चीख से, तेज चीख की तेज चीख की आवाज़ से भंग हो गया। आ! किसी की जान खतरे में है, हत्यारा उधर है, तुम तिलक का ध्यान रखो, भीमा हम उधर देखते हैं। जल्दी करो वरना हत्यारा निकल जाएगा। भीड़ दूसरी गली में पहुँची जहाँ हुए भय से चिल्ला रहा था। हत्यारा हत्यारा वो रहा, वो जा रहा है, पकड़ो उसे, बचने ना पाए। भीड़ गली के नुक्कड़ की ओर नुक्कड़ की ओर भाग पड़ी, जबकि इधर धैर्य से काम लो कलुआ, और ये बताओ कि तुम हत्यारे की सूरत देखने में कामयाब हुए या नहीं? आह, नहीं बाबा, उसने चेहरे पर नकाब पहन रखी थी, वह मेरा खून पीना चाहता था बाबा। ये देखो, उसने मुझ पर दो मुँह वाले, दो मुँह वाले कांटे से हमला किया। ओह, तभी निराश युवकों की भीड़ वहाँ लौट आई। शैतान फिर भागने में सफल हो गया है। घायल कलुआ को वैद्य जी के पास ले जाया गया और वह रात ऐसे ही बीत गई। अगले दिन सुबह गाँव के एक कुएँ पर भीमा की लाश लटकी हुई थी। हे भगवान, इतनी ज़बरदस्त सुरक्षा होने के बाद भी हत्यारा भीमा की हत्या करके खून पीने में सफल हो गया। ये हमारी गलती थी। कल रात हमने भीमा को महामंत्री के बेटे तिलक के साथ अकेला ही भेज दिया था। वह तिलक को घर पहुंचाकर जब अकेला लौटा होगा तो शैतान ने अच्छा अवसर देखकर उसकी हत्या कर डाली होगी।
कहीं भीमा की हत्या तिलक राज ने ही तो नहीं कर डाली? क्या बकवास कर रहे हो महेंद्र सिंह? भला वह मासूम बच्चा इतना दुष्कर कार्य कर सकता है? अगर हम इस बात को सच मान लें तो रात कलुआ पर किसने हमला किया था? हाँ हाँ तिलक हत्यारा नहीं हो सकता। यह हत्यारा बहुत भयंकर और चालाक है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं thrill horror suspense series की कॉमिक काली मौत के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।